वेल्कम आप आप ब्रॉट करेंगे काप साइकलिंग के बारे में एक वीडियो बनाया था कि अपने 6-PACS कैसे मेंटेन करना तब ही मैंने पोस्ट रखा हुआ था कि अगर आपको काप साइकलिंग के बारे में जानना है तो मुझे बताएगा कमेंट सेक्शन में तो बहुत सारे लोगों ने मुझे मेसेज किया कि सर बताईए इसके बारे में और साथ में मैंने इंस्टाग्राम में भी पोल रखा हुआ था तो सब जानना चाहते है काप साइकलिंग होता है अब आपने देखा होगा जो भी साल पर शेप में रहते हैं हमेशा सिह के सीजन रहता है जब पोश्य कि यह कैसे पॉसिबल है, जब भी हम कटिंग करते हैं, तब हमारी बोड़ी बहुत अच्छी दिखती है, और जब भी हम काप लोड करते हैं, तो अगेन हमारी बोड़ी खराब हो जाती है, आपने देखा ही होगा बहुत सरे बोड़ी बिल्डर जब उनका like season रहता है, जब competitions र जाता है, तब अगेन वो बोड़ी को अपने टॉर्चर करते है, तब जाके उनको freezer result मिलता है, अगेन वो खराब हो जाती है, अब हमें क्या करना है, जब भी आपकी एक standard बोड़ी बन गई हो, उसको salver maintain करने में ही फाइदा होता है, बिकास बार बार आप महनत करेंगे, एक 4-6 week is good, बिकास उससे जाधा आप करेंगे, तो भी कोई फाइदा निया, बिकास बोड़ी प्लाटो हीट करते ही, ना आपका fat loss होगा, ना muscle बिल्ड होगा, वो एक दम जैसी है वैसी रहेगी, तो हमें वैसा चाहिए नहीं, हमें क्या चाहिए है कि हमेशा minimum fat percentage पे रहे है और काफी सारे clients है, जो मुझसे पहले consistency के पहले normal करते थे, उनका जब cutting phase हो गया, proper shape में आ गया, उसके बाद फिर से उनका muscle loss हो जाता था, proper तरीके से रहते ही नहीं थे, लेकिन जब मैंने इंट्रिद्यूस किया cup cycle, तो उनको बहुत अच्छा result हो गया, और बहुत जादा easy भी ह गया उनके लिए, अब इसका reason बताता हूँ, जब भी हम लोग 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 डायट में या फिर ketogenic डायट में रते हैं, तो हमारे अंदर की craving बहुत बढ़ जाती है, हमें लगता है हम बस वेट करते कि कब हमारा दिना है, जब हम बर्गर, पिज़ा, समोसे, and sweets खाए, ज सब भी मुझे लगता है कब मैं रोटी खाऊंगा या राइस काऊंगा, विकॉज उसी की सबसादा क्रेविंग होती है, लेकिन काफ साइकल में ये सारी प्रोबलम हट जाती है, विकॉज बहुत इजी लिए आप अपने बोडी को मैनिपलेट करते है, और एक चीज बता जब भी आप कैलोरी डेफिशेट डायाट करते है, तो एक टाइम के बाद ना आपका फैट लॉस होता है, ना मसल बिल्ड होता है, बॉडी एक जैसी बन जाती है, तो उस टाइम के आप बॉडी को आप अगर काबो हाइड़ेट नहीं भी दे रहो, तो भी हो इंट्रडूस करें काब साइकल को जो बहुत ही अमेजिंग है, अभी अलग अलग लोगों का अलग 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 टेखनीक्स रहते हैं, तो बेसिकली मैं तीन टाइप के टेखनीक्स बताऊंगा, जो भी आपको सूट करें वैसा आप कर सकते हैं, तो बेसिकली जो आल ओवर वोल्ल में एक क्रेंगे क्या हैं तो तो बेसियुक्त कररें यसमिराइप काईंगे अब अब जो रहन हैंगा ब। ए만 अब जो फाइदा के यह भी समझा अगा कि आपने moderate carbohydrate लिया तो आपका क्या जो glycogen tank है जिसमें आपका glycogen store है वो क्या होगा moderate carbohydrate अखने से minimum रहेगा उसके बाद क्या करेंगे बीच में जब आप करेंगे तो फिर से फुल्फिल हो जाएगा और जब आप करेंगे तब क्या करेंगी बॉड़ी वह जो आपका glycogen store है वह energy के तौर पर खचा करेंगी मैं पहले ही बता चुका हूं कि जो हमारा carbohydrate रहता है वह हमारा primary source of energy रहता है उसको हम रिपलेस करते है फैट के दौरा इस वाज़े से जब आपने दो दिन हाई काप लिया उसके बाद क्या दो दिन काप्स ने लिये तो उस दिन आपका जो glycogen है वहाँ से energy करेंगी जिससे आपका muscle loss नहीं होगा और regular basis पर अगर आपने जैसे सेम अगर नो काप किया तो body क्या करेगी कि आपके muscle से energy लेना चालो करेगी जिससे बहुत ज्यादा muscle loss हो और हम चाहते ही नहीं कि हमारा कहीं याद नहीं रखना पड़ेगा कि हम दो दिन यह करना है तीन दीन यह करना है तो दीन यह करना है इसमें क्या करना है आपको जो भी आपने calorie deficit बनाया हुआ है या फिर आपकी जो maintenance calorie उससे कम ही आपको खाना पड़ेगा मैं पहले ही बता चुका हूँ कि जब तक आप करेंगे तब तक आपका fat loss नहीं होगा तो आपने क्या किया जब पास दिन तक आपका बिल्कुल carbs नहीं दी आपकी बॉड़ी तो आपका जो ग्लाइकोजन जो लास्ट वीक का है वो पूरा खतम हो जाएगा और लास्ट के दो दिन जब आप carbs आट करेंगे इससे क्या होगा आपका जो metabolism है वो high हो जाएगा और साथ में आपका again जो glycogen जो tank again से fulfill हो जाएगा इससे क्या होगा अगेन आप लेक 5 देज तक अराम से कर सकते हैं यह सबसे easiest तरीका है carbs cycle करने का तो इसमें क्या होगा ना आपको गिरना पड़ेगा कि हाँ मुझे cup रखना है high carb, cup रखना है तो एक दिन आपको क्या करना है, zero carb पे रहना है और एक दिन आपको carbs खाना है, लेकिन again moderate rate पे खाना है, आपको high carb day नहीं रखना है इसमें, फिर again आपको no carb करना है और फिर एक दिन moderate carb करना है, तो इससे भी यह बहुत easy हो जाता है, because alternate rate हम करी सकते हैं, और जब आप carbs नहीं ख करते हैं कि जब काप cycle में होते हैं, तब आप क्या सोचते हैं, जिस दिन मेरा high carb है, मैं तो बहुत अच्छी चीज़े खाऊंगा, मैं खाऊंगा, pizza खाऊंगा, burger खाऊंगा, guys यह चीज भी बता दो, अगर आप junk से carb cycle करेंगे, तो भी आपको result नहीं मिलेगा, तो आपको क्य क्या सकते हैं, अच्छी चीज़े खानी है, आपने जो calorie का cycle बनाए हो, वो maintain करना पड़ेगा, आप सोचेंगे कि मैं अगर 3,500-4,000 calories खाऊंगा, कुछ भी खा के और एक दिन नहीं खाऊंगा, तो ऐसा नहीं होगा, आपको deficit ही चलना पड़ेगा, जैसे आपकी maintenance calorie 2000 है, तो आ बड़े बड़े workout है, जिसमें आपको ज़्यादा energy लगते हैं, जैसे legs हो गया है, आपका back हो गया, because deadlifts and all करने पड़ते हैं, तो ये बड़े बड़े जो workout है, ये आप क्या करेंगे, जिस दिन आपका high carb रहेगा, उस दिन करेंगे, और जिस दिन आपका no carb रहेगा, उस दि बड़े चोटे-चोटे muscles करिए, जैसे आपके arms हो गया, या फिर shoulder हो गया, इससे क्या होगा, आपकी body जाधा परेशान नहीं होगी, because body को जाधा torture मत करिए, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, बहुत जाधा torture करते हैं, लेकिन उसका end में कुछ result नहीं निकलता, और body को खुश में रहना है, तो आपको clean ही खाना पड़ेगा, ऐसा कोई भी body type नहीं है, जिसमें आप कुछ भी खा के भी बहुत अच्छी body maintain कर सकते हैं, हाँ, कुछ-कुछ लोग होंगे, exception, जिनका like, actomop से उन्होंना body बनाया हुआ, जिनका metabolism बहुत जाधा है, तो guys, ऐसा मत करिए, कितन भी knowledge हो, लेकिन अगर आप खराब चीज़ खाएंगे, जंक खाएंगे, तो इससे आपकी body maintain नहीं रहेगी, तो आपको क्या अगरना है, प्रॉपर तरीके से अपना calorie maintain करना है, और clean चीज़े खा के आपको body maintain करनी है, और साती में protein का बहुत अच्छा role play करता है, ये carb cycle में, बिकॉज जब तक आप अच्छा protein नहीं लेंगे, तब तक आपके muscles बिल्ड नहीं होंगे, और carb cycle में ये भी फायदा है, कि आपके fat loss के साथ साथ आप muscle gain भी कर सकते हैं, जिससे क्या होगा बहुत amazing result निकलता है, और ये बहुत easy होता है long term के लिए, बिकॉज आप liver kidney को ज़्य नहीं कर रहें, बिकॉज जब उसको carbs की ज़रूरत है, तब आप उसको carbs दे रहें, जिससे क्या होगा, body भी खुश हो जाती है, और आपके लिए easy हो जाता है, अब आपने देखा ही होगा, जब भी आप एकदम calorie deficient रहते हैं, या फिर keto follow कर रहें, तब आपको बहुत ज़्य क्रेविंग होती है, लेकिन इस चीज में कोई problem ही नहीं है, बिकॉज आपको पता रहता है, तीन दिन में moderate काप में रहूंगा, उसके बाद दो दिन मुझे high काप मिलेगा, और फिर दो दिन मुझे zero काप में रहना पड़ेगा, तो जब zero काप वाला फेजर हैगा, तो आपक को नींद भी अच्छी आएगी, तो ये टाइप से आपको मिंटेन करना है, बहुत ही इजी टाइप का डायेट है, कोई भी मिंटेन कर सकता है, तो जरूर आप लोग ट्राइप करिए का जिससे आपको बहुत अच्छा रिजर्ट मिलेगा, तो इसके बार में आपको जाधा झाल